चलिए देखते हैं AutoCAD में इस प्लान को हम किस तरह से बना सकते हैं। R E C for rectangle ले लेना है, एंटर करना है। यहाँ पर फोर बाई थ्री का हमें रेक्टेंगल बनाना है, फोर टैब थ्री एंटर, यहाँ पर ऑफसेट कर देना है पॉइंट टू थ्री जो कि वॉल थिकनेस होती है, यहाँ पर ऑफसेट कर देना है। एल फॉर लाइन लेना है, यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करनी है। ओ फॉर ऑफसेट, डोर के लिए पॉइंट नाइन ऑफसेट कर देना है। यहाँ पर टी आर फॉर ट्रिम कर देना है, एक लाइन यहाँ से trim, control plus three press करना है। यहाँ पर आप डोर मैट्रिक ले सकते हो, इसे हम ओरिएंट करेंगे यहाँ पर नाइनटी डिग्री ओपन और इसे रोटेट कर देंगे। एम फॉर मूव करेंगे, यहाँ पर यहाँ से मूव कर देंगे। यहाँ पर इसे आपको साइज कर देना है इस तरह से। एल फॉर लाइन ले लेना है यहाँ पर विंडो के लिए एक line, O for offset point six का ऑफसेट यहाँ पर ले लेना है आपको बोथ साइड में। एक लाइन लेके मिडिल लाइन यहाँ पर ज्वाइन कर देनी है। पी एल फॉर पॉली लाइन ले लेना है यहाँ पर छज्जा के लिए, यहाँ पर point fifteen enter, point four five enter, one point five enter और यहाँ पर क्लोज कर देना है। मैच प्रॉपर्टी लेके यहाँ पर छज्जा के लिए मैच प्रॉपर्टी कर देना है। इसे सिलेक्ट करके एम आई फॉर मिरर कर देना है, यहाँ पर मिरर करके यहाँ पर एंटर कर देना है। एच फॉर हैचिंग कर देना है, यहाँ प्लान रेडी है।